Dear friends, you know, पिछले क्लास में हम लोग uh, कुछ टर्मिनोलॉजी के ऊपर हम लोग uh, चर्चा कर रहे थे और ऐसे टर्मिनोलॉजी जो पुरातत्व विषय में आई मीन जब हम लोग विमर्श करते हैं पुरातत्व के बारे में तो अक्सर ये ये चीज आता रहता है, जैसे mound, site, feature, chronology, artifacts, tangible, intangible, feature, ecofact, ये सब चीजें। तो तो मैं मैं प्रयास कर रहा हूँ कि जो चीज नेट के लिए जरूरी है और अक्सर ये चीज हमको एग्जाम में आता रहता है, वो चीज के बारे में थोड़ा सा आ, इसका जो आ, क्या अर्थ है इसको थोड़ा सा हमको आ, मतलब सम, समझने के लिए तो इसके बारे में हम लोग चर्चा कर चुके थे already. Artifacts, feature and ecofacts. Artifacts मतलब, आर्टिफैक्ट्स फीचर मतलब ये मानव कृति, मतलब मानव के द्वारा बनाया बनाया गया, परंतु एक होता है जिसको आपको ले जा सकते हैं और एक जिसको हम लोग को मतलब मूवेबल नहीं है, मतलब उसको ले नहीं जा सकते। एक आर्टिफैक्ट जो आई मीन मूवेबल और जो फीचर होता है वो इमूवेबल। जो बीड्स हो गया इसको भी हम लोग आर्टिफैक्ट्स बोलेंगे, कॉइन्स हो गया आर्टिफैक्ट्स हो गया, परंतु जो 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 स्ट्रक्चर है उसको तो हम हम लोग एक जगह से दूसरे जगह नहीं ला पाएंगे, इसको इसको फीचर बोलते हैं, परंतु ये मानव के द्वारा बनाया है। ये भी फीचर्स है, ये भी जो चूल्हा और हार्थ, ये भी फीचर्स है। और जो उत्खनन के दौरान जैसा हमको कोई थाली और प्लेट्स मिलता है, ये प्लेट्स को हम लोग को एक जगह से दूसरी जगह से ला सकते हैं, तो इसको हम लोग को आर्टिफैक्ट्स बोलते हैं। और मैं आपको और एक चीज हम लोग चर्चा किए थे, उसको बोलते हैं इकोफैक्ट्स। इकोफैक्ट्स मतलब जो non artifactual evidences, I mean ये ऑर्गेनिक भी हो सकता है और इनऑर्गेनिक भी हो सकता है। उसके बाद डियर फ्रेंड्स दो चीज आता है एग्जाम में और दो इंपॉर्टेंट चीज है। एक होता है असेंबलेज, अनदर is industries. तो असेंबलेज क्या है? असेंबलेज का मतलब ये होता है जब आर्टिफैक्ट्स का एक ग्रुप, मतलब means a group of artifacts, जब आर्टिफैक्ट्स, फीचर और इकोफैक्ट्स एक साथ मिल जाते हैं, हाँ, उसको बोलते हैं assemblage. Okay, assemblage means a group of artifacts, a group of features and ecofacts recurring together at a particular space belong to a particular period. एक समय में जब आ, आ, हर आर्टिफैक्ट्स, फीचर, इकोफैक्ट्स मिल जाते हैं उसको बोलते हैं हम लोग असेंबलेज। ओके, तो असेंबलेज क्या होता है? Assemblage generally represent the sum of human activities. पूरा मानव का गतिविधियों का जितना सारा चीज वो असेंबलेज है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम लोग बोलते हैं मेगालिथिक असेंबलेज। मेगालिथिक मतलब आ, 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 जैसे मेगा मतलब आई मीन मेगालिथिक असेंबलेज बोलने से क्या होगा, इसमें क्या है, मेगालिथिक लोगों के साथ उनका जो black and red ware pottery हो गया, लौह का उपकरण हो गया, और एज्ड कार्नेलियन बीड्स हो गया, बोन्स हो गया। आई मीन ये मतलब आई मीन फर्स्ट सदी से लेकर मतलब चौथी सदी तक ईस्वी तक जो भी चीज है वो मतलब मतलब एक कालखंड में उसको हम लोग असेंबलेज बोलते हैं। I mean the assemblage of artifacts, feature and ecofacts termed as industry. जब जब एक एक आर्टिफैक्ट्स का जितना असेंबलेज मिलेगा उसको हम लोग इंडस्ट्री बोलेंगे। जैसे बोलते हैं बीड्स, तो बीड्स सारे बीड्स जब मिलेगा उसको बीड्स इंडस्ट्री बोलेंगे। और और एक चीज आता है culture. What is culture? I mean कभी कभी इतिहासकार और पुराविद, archaeologist often found material remains such as artifact, feature, ecofacts in the course of their exploration or excavation in a particular site. They labeled as assemblage such material remains as a culture. हाँ, फॉर एग्जाम्पल जैसे हम लोग बोलते हैं कि एक जगह जैसे हम लोग सर्वेक्षण कर रहे हैं, एक जगह से हमको क्या है आ, आ, पूरा पाषाणी का औजार मिल रहा है और एक जगह में हमको <clears throat> महापाषाण मिल रहा है, तो उसको हम लोग अलग अलग कर देते हैं। मतलब आ, इसको बोलते हैं महापाषाण संस्कृति, उसको बोलते हैं पूरा पाषाणिक संस्कृति। और एक जगह में सिर्फ हमको नवपाषाण मिल रहा है तो इसको हम नवपाषाण संस्कृति बोलते हैं। I mean it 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 one type artifact जब एक साथ मिलते हैं पर्टिकुलर साइट, उसको अलग नाम दे, दे दिया जाता है, उसको बोलते हैं कल्चर। और आपको पता है कल्चर और और, और कल्चर का जैसे संस्कृति हम लोग बात करते हैं, संस्कृति मतलब पर्टिकुलर फेम। और जब संस्कृति जैसे आम आदमी जैसे हम लोग सामान्य भाषा में बात करेंगे, संस्कृति क्या होता है? संस्कृति मतलब a systematic way of life. और जब वही संस्कृति एक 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 क्लाइमैक्स में पहुंच जाएगा उसको बोलते हैं civilization. I mean the assemblage of these culture stands for civilization, सभ्यता। इसीलिए आ, आप देखेंगे जब हम लोग पूरा पाषाण, नव पुरा पाषाण संस्कृति बोलते हैं, पाषाण संस्कृति बोलते हैं, then you know महापाषाण संस्कृति बोलते हैं। परंतु हम लोग सिंधु घाटी सब सिंधु घाटी को बोलते हैं सिंधु घाटी सभ्यता, क्योंकि इसमें हर संस्कृति अपना अपना ऊंचाई में पहुंचा है। I mean the culture reach its climax, this is called civilization. Okay, आप याद रखिए, सभ्यता का पतन हो सकता है, संस्कृति का नहीं। सभ्यता मर सकता है परंतु संस्कृति नहीं, क्योंकि संस्कृति एक रूप से एक दूसरे रूप को आई मीन चेंज होता है। Tradition, culture, okay, this called I mean culture. Okay, and then we'll discuss the kinds of archaeology. कितने प्रकार के होते हैं? Dear friends, there are many branches of archaeology that deal with different aspects of the material remains collected from the archaeological context. जैसे हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग जब उत्खनन, क्योंकि कभी-कभी हम लोग को पुरापाषाणिक का उत्खनन करते हैं, कभी नवपाषाण का उत्खनन करते हैं, कभी सिंधु घाटी सभ्यता का भी उत्खनन करते हैं, कभी हम लोग इतिहास काल में उत्खनन करते हैं, कभी पानी के अंदर खुदाई करते, मतलब पानी के अंदर हम लोग उत्खनन करते हैं। हाँ, तो ये ये जो अलग-अलग प्रकार भेद से हम लोग उत्खनन का प्रकार भेद है। जैसे मैं आपको बताया क्लासिकल आर्कियोलॉजी, मतलब जो क्लासिकल पीरियड का है, आर्ट हिस्टोरियन लोग बोलते हैं। और जो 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 पुरातत्व सिर्फ <clears throat> जो पुरातत्व सिर्फ प्राग ऐतिहासिक के ऊपर आधारित है, उसको बोलते हैं प्री हिस्टोरिक आर्कियोलॉजी। जो इतिहास काल में संबंधित है उसको हिस्टोरिकल आर्कियोलॉजी। जो एनवायरनमेंट, कुछ विद्वान जो सिर्फ पर्यावरण के ऊपर काम करते हैं, पर्या पुरातत्व का पर्यावरण, पर्यावरण उसको एनवायरमेंटल आर्कियोलॉजी। जो सिर्फ बसाहट के ऊपर काम करते हैं उसको settlement archaeology, industrial archaeology, ethno archaeology, salvage archaeology, under water archaeology, public archaeology. ये होता है kinds of archaeology my dear friends. Okay, now हम लोग को कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो प्रकार के बात कर लेते हैं। एथनो आर्कियोलॉजी। एथनो आर्कियोलॉजी ये होता है, आई मीन एथनो आर्कियोलॉजी मतलब क्या होता है? एथनो आर्कियोलॉजी एक एक शब्द है जो आज आज जो आदिवासी और जो लोग है उनको स्टडी करके उनके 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 अतीत को, अभी का जो लोग है उनका उनका संस्कृति को स्टडी करके उनके अतीत का संस्कृति को रचना करना और इतिहास को ढूंढना होता है ethno archaeology. I mean ethno archaeology is the study of living people and their material culture undertaken with the aim to improving our understanding of the past.
In another words क्या होता है, anthropological observation aimed at the understanding of the nature of archaeological evidence is often called ethnoarchaeology. आपको पता है कि Lewis Binford and Ian Hodder have conducted ethnoarchaeological investigations amongst the uh, uh, you know Eskimos in Canada. ये बहुत अच्छा स्टडी हुआ था। इस जो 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 उस जमाने में एस्किमो थे उनके ऊपर मतलब स्टडी करके उनके अतीत को अतीत के बारे में वो लोग बहुत सारा जानकारी जुटाए थे। So the study of traditional bead making centre of Khambhat and Kagam and the pottery making center of Patnam unearthed valuable data on understanding the technology involving in making of beads and pottery. आपको पता है जैसे हम लोग हड़प्पन संस्कृति का, हड़प्पन सभ्यता का बीड्स के बारे में बात करें, इतने सुंदर बीड्स कैसे बनाते हैं, क्योंकि आज भी गुजरात राजस्थान में लोग ऐसे बीड्स बनाते हैं। तो वो लोगों को बीड्स को बनाने का तरीका जो है, ये जो परंपरा है, वो तब से लेकर आज तक चलता आ रहा है। तो ये तो कहने का तात्पर्य है कि अभी का जो जो बना रहे हैं, बीड्स बना रहे हैं, उनको देख के हम लोग अतीत के बारे में लोग ऐसे बनाए होंगे ये परंपरा, तो इसको पता चल करते हैं। Then settlement archaeology, settlement archaeology मतलब, सेटलमेंट आर्कियोलॉजी मतलब ये होता है, ये, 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 ये इसको, इसको पहले you know Bruce G Trigger इनको डिफाइन किए थे। ये जनरली क्या होता है, settlement archaeology means it is the study of the selection criteria uh, and you know implantation of a settlement in the landscape, interrelationship between cities and their rural surroundings, and uh, the impact of human occupation on the natural environment, and vice versa under past conditions. Settlement archaeology has as its aim of the holistic reconstruction of the culture of ancient settlement. जैसे मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि जो जैसे इतिहास में कोई भी काल हो, से सिंधु घाटी सभ्यता हो कि इतिहास काल हो कि नहीं तो आप मेडिएवल साइड का बात कर लीजिए, मोन्यूमेंट के साथ साथ लैंडस्केप भी रहता है। जैसे हम हम लोग बात कर रहे हैं, जैसे हम लोग मुगल काल का बात कर रहे हैं, आप, आपको पता है कि जैसे कोई भी इमारत उनका है कि हम मंदिर का बात कीजिए, मध्यकाल में जैसे मंदिर का बात कीजिए, उनके और कोई दुर्ग I mean प्रसाद का बात कीजिए, उनके बाउली रहता है, ये कंपलसरी। जैसे कोई इमारत है मुगल काल में, उसमें चार बाग सिस्टम आ जाता है, मतलब इसको लैंडस्केप, मतलब ये गार्डन हो गया और कोई बस हो गया, उसके साथ साथ उसको एक साथ उसको मतलब इसी सेटलमेंट आर्कियोलॉजी का बहुत महत्व है। Then another important thing is salvage archaeology. Salvage archaeology और रेस्क्यू आर्कियोलॉजी ये होता है कब, जब कोई भी धरोहर, कोई भी हेरिटेज, कोई भी आई मीन इतिहास से महत्वपूर्ण कोई भी इमारत कोई खतरे में है, आइदर समुद्र के अंदर और कोई बाढ़ के अंदर, वही कि कोई बांध बन रहा है, बांध के अंदर आ, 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 आ जाने से उसका खत्म होने का खतरा है। इस इसको नजर नजर में रख के उसमें जो हम लोग रेस्क्यू करते हैं उसको बोलते हैं salvage archaeology. So salvage archaeology और rescue archaeology is a method of retrieving the data from archaeological site which are under hazard. And rescue excavation was a term coined in 1960s when development and road building destroyed much of our archaeological heritage. क्योंकि 1960 के बाद इतना सारा जब वो नया नया सब रास्ता बनने लगा, सड़क बनने लगा, उसमें बहुत सारा I mean नया नया बुलडोजर जब चला, उसमें सारा बहुत सारा नया चीज सामने आया। उसमें उत्तर प्रदेश में बहुत सारा चीज भी सामने आया था, जब जब कहीं एक पुल पुल बन रहा था। और और इंडिया में तो बहुत सारा ऐसे इंस्टेंस है, जैसे नागार्जुन कोंडा, नागार्जुन कोंडा का जब बा, बांध बना, उसमें पूरा नागार्जुन कोंडा का पूरा बौद्ध विहार सेटलमेंट आ गया था। फिर उनको क्या है तरीके से उत्खनन करके एक जगह से लाके दूसरी जगह में उनको बसाया गया, तो उनको सही सलामत रखा गया लाके दूसरी जगह से, मतलब ओरिजिनल उनका जो मेन स्थान से हम लोग हटा दिए, परंतु कोशिश किए कि जैसे था इसको रखने के लिए अलग जगह में। इसको बोलते हैं साल्वेज आर्कियोलॉजी और rescue. Nowadays a number of archaeological sites, especially the megalithic monuments, have been reported in Kerala during the construction work and most of them are destroyed. In certain context, such discovery led to the salvage excavations. जब ऐसा चीज आता है, नागार्जुन कोंडा जैसे मैं बात किया, जिसे पता चलता है कि कोई भी मंदिर, कोई भी इमारत जैसे कोई खतरे में आ रहा है, उनको कैसे सही सलामत निकालने के लिए उसको एक जगह से दूसरे जगह को हम लोग शिफ्ट कराते हैं, उसको बोलते हैं साल्वेज आर्कियोलॉजी। ये देखिए, ये फिलहाल शायद दो तीन महीने से ल, ल, से लेकर अभी तक ये ये आपको पता है, ये जो भुवनेश्वर उड़ीसा का राजधानी है, उसमें एक मंदिर है लिंगराज मंदिर, जो लगभग इलेवेंथ सेंचुरी इलेवेंथ सेंचुरी के हैं, सोमवंशियों का है। उसमें क्या है, एक रोड बन रहा था, मंदिर प्रांगण में से लेकर पीछे एक रोड बन रहा था। रोड बनते बनते उसमें पता ए, ए, एक ठोकर लग गया, तो ये जब जब ठोकर लग गया उसमें जब <clears throat> उखाड़ दिए, उसमें एक सुंदर प्रतिमा निकला। तो मन में ये जा ये हुआ, जब शुरू किए खुदाई तो उसमें ऑलमोस्ट अभी तक तीन से चार पांच मंदिर निकल गया, प्राचीन मंदिर निकल गया।
तो मतलब इसको क्या साल्वेज आर्कियोलॉजी तहत उसको उत्खनन किया गया और सही सलामत निकल गया। और इसको बोलते और एक टर्म भी दे सकते हैं कि एक्सीडेंटल डिस्कवरी, जो आगे हम लोग पढ़ेंगे, सर्वेक्षण और उत्खनन। सर्वेक्षण के अंदर जैसे ग्राम बार सर्वेक्षण, साइंटिफिक सर्वेक्षण होता है और एक्सीडेंटल डिस्कवरी, ये एक्सीडेंटल डिस्कवरी है। Okay, then environmental archaeology. Environmental archaeology ये होता है, एनवायरमेंटल आर्कियोलॉजी मीन्स पर्यावरण पुरातत्व। I mean environmental archaeology is the study of a past human economy and environment using art and life science. So environmental archaeology generally gives us the idea about ecological, cultural, economic and climate change. जैसे डायनासोर का विनाश क्यों हो गया, बड़े-बड़े जो जानवर थे वो क्यों खत्म हो गए, ये हमको क्या दर्शाता है ना, ये हमको उस जमाने का पर्यावरण, संस्कृति, आर्थिक, क्लाइमेट चेंज, कैसे पर्यावरण चेंज हो रहा है, ये हमको दर्शाता है। और इसको, इसको जो अध्ययन को बोलते हैं एनवायरमेंटल आर्कियोलॉजी। और, और भी है geo archaeology, behavioural archaeology, industrial, industrial archaeology, experimental archaeology. मतलब कैसे इसके मैंने घर बनाते थे, इसको देख के आज के तरीके से हम लोग करते हैं। जैसे अभी मैं शायद जब टाइम मिलेगा मैं आपको दिखाऊंगा कैसे वो लोग जैसे आ, मतलब ब्लेड, जैसे आप आपको बताया कि माइक्रोलिथिक सूक्ष्म पुरापाषाण काल में और माइक्रोलिथिक और मेसोलिथिक पीरियड में कैसे ये छोटा छोटा पत्थर में ब्लेड में कैसे ये लोग जानवरों को काट रहे थे। हम लोग एक्सपेरिमेंट किए हैं दिल्ली में, किए थे। ब्लेड में छोटा छोटा पत्थर का जो वो ओरिजिनल टूल्स में हम लोग चिकन और मटन को काट काट के हम लोग एक्सपेरिमेंट किए थे, ठीक, उसको experimental archaeology. Then cognitive archaeology. Another important item is under water archaeology. Under water archaeology means it is also known as a maritime archaeology. मतलब उस जमाने में जैसे हमारा बंदरगाह और जैसे हम लोग शिप और जहाज, जैसे हम लोग संबंध था मेसोपोटामिया के साथ और जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, श्रीलंका के साथ जो था, तो कैसे कोई भी कारणवश जैसे कोई नाव डूब गया, जैसे टाइटैनिक डूब गया था और ऐसे बहुत बंदरगाह भी डूब गया है, और उसको स्टडी करने के लिए हम लोगों को क्या पानी के अंदर जाना पड़ता है और पानी के अंदर भी उत्खनन सर्वेक्षण हो, हुआ है, तो उसको बोलते हैं under water archaeology. And these are the maritime archaeology. And आपको पता है कि मैरीटाइम आर्कियोलॉजी में जैसे सिंधु घाटी सभ्यता का बात करते हैं, सिंधु घाटी इंडस वैली सिविलाइजेशन के साथ मेसोपोटामिया, इजिप्ट, ये लोगों के साथ जो संबंध था मेसोपोटामिया के साथ, इसका भी हमको हम लोग को स्टडी करते हैं ए, क्या I mean under water archaeology के तहत। हाँ। और मैं एक चीज की आपको बोल चुका हूँ कैसे इसको मेलुहा, मागन, दिलमुन वगैरह बोलते हैं, और इसका थोड़ा सा और डिटेल में नहीं जाऊंगा इसके बारे में। एंड देन आज हम और एक चीज you know will discuss, that is पुरातत्व के साथ कैसे संबंध है, पुरातत्व के साथ कैसे यू नो पुरातत्व के साथ कैसे आई मीन विज्ञान से संबंध है। हाँ, क्योंकि आपको पता है पुरातत्व लिपि के आविष्कार से पूर्व के काल से मानव इतिहास से विषय से जानकारी प्राप्त करने का एकमात्र साधन है। ओके, क्योंकि जब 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 लिपि आ गया था तब तो हम लोग ये करते हैं, मतलब पुरातत्व तो ऐसे चीज है, इतिहास का जो आई मीन सीमा है वो लिपि तक, आई मीन जहां तक हमको लिपि क्या है, स्क्रिप्ट क्या है, परंतु पुरातत्व लिपि के आविष्कार से बहुत सालों के ए, मानव इतिहास के विषय के जानकारी प्राप्त करने का एकमात्र साधन है। हाँ, लिपि ज्ञान से युक्त कालों का मानव जैसे आई मीन इतिहास के अनेक पक्षों विषय में पुरातत्व महत्वपूर्ण प्रकाश डालता है। ओके, आई मीन तो कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे हम लोग बात कर रहे हैं इतिहास के बारे में, हाँ, इतिहास से ये हिस्ट्री क्या है ना, ये इतिहास जो है ये स्टडी ऑफ ह्यूमन पास्ट, परंतु पुरातत्व क्या होता है ना, study of human past through material remains. हाँ, मतलब बहुत पहले का है। और माय डियर फ्रेंड्स, जैसे इतिहास के साथ पुरातत्व का संबंध है, इतिहास का नृतत्व का सवाल है। नृतत्व मतलब एंथ्रोपोलॉजी, मतलब क्या है एंथ्रोपोलॉजी, क्या हम एंथ्रोपोलॉजी क्या करता है ना, एंथ्रोपोलॉजी मतलब क्या है, जैसे हमको कोई हड्डी मिल गया, कोई स्केलेटन मिल गया, ये ये नारी नारी है कि पुरुष है, मेल है या फीमेल है, इसका एज क्या है, ओके, ये सब चीज जानने के लिए एंथ्रोपोलॉजी का हम लोग मदद लेते हैं, तो जिसको हम लोग नृतत्व बोलते हैं। तो नृतत्व मतलब मानव के आई मीन आई मीन उसका जो फिजिकल फीचर, भौतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक एवं उनका लैंग्वेज क्या था, भाषा क्या था, इसको जानकारी के लिए हमको एंथ्रोपोलॉजी का हेल्प चाहिए। आदिम जनजाति की जातियों के जो आचार विचार, सांस्कृतिक जीवन के बारे में नृतत्व हमको इतिहास को बहुत सारा जानकारी देता है। इसलिए इतिहास के साथ साथ मतलब पुरातत्व के साथ नृतत्व का संबंध है। वैसे ही नृत्य आई मीन आई मीन पुरातत्व के साथ समाज शास्त्र, सोशियोलॉजी का भी वो आई मीन बहुत सारा आई आई मीन संबंध है। तो इसके अभी अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि आर्कियोलॉजी के साथ साथ नेचुरल साइंस, विज्ञान, प्राकृतिक विज्ञान, नेचुरल साइंस का क्या संबंध है। तो इस कड़ी में पहले हम लोग चर्चा करेंगे जियोलॉजी। जियोलॉजी आपको पता है कि जियोलॉजी क्या है ना, जियोलॉजी का जियोलॉजी क्या था ना, geology is the study of development of earth specially as preserve in the crust formation. ये कैसे पृथ्वी सृष्टि हुआ, पत्थर क्या है, मिनरल्स क्या है, नदी का उद्भव कैसा आया, ये सब चीज के बारे में हमको मतलब भूतत्व और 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 जियोलॉजी हमको जानकारी देता है। क्योंकि आपको पता है इतिहास में जैसे पूरा पाषाणिक और यू नो पाषाण युग में जब आदमी अलग-अलग पत्थर में अपना औजार बना रहा था, तो ये कौन सा औजार, ये कौन सा पत्थर है, इसको पहचानने के लिए कौन सा माली पहने हुए हैं, कौन सा पत्थर में मंदिर बना है, ये चीज जानने के लिए हमको आ, हम लोग को लेते हैं। I mean the study of rocks, the study of the study of rocks, I mean minerals, landscapes, river migrations, terrace formation, ये सब आई मीन भूतत्व और I mean that is your geology का सवाल है। तो इसीलिए बोला जाता है कि भूतत्व विज्ञान का पुरातत्व से बड़ा गहरा संबंध है। हाँ, और सबसे बड़ा जो उसका देन है डियर फ्रेंड्स, क्या होता है ना, लेयर। आपको पता है जब हम लोग उत्खनन उत्खनन करते हैं माय डियर फ्रेंड्स, तो उत्खनन क्या करते हैं हम लोग ऊपर से नीचे तक जाते हैं, तो जितना नीचे जाएँगे उतना लेयर ज्यादा बढ़ेगा। तो लेयर मतलब आप, आ, आ, आप देखे होंगे जब कोई डोजर और बुलडोजर माटी खोदता कि गाँव में जैसे तुम लोग जैसे तुम जैसे हम लोग खुदाई करते हैं और कोई मकान बनाने के लिए नहीं तो कुछ रोड बनाने के लिए, आप देखें बड़ा गहराई जो ये होता है, होल होता है नीचे जब हम लोग खुदाई करते हैं, उसमें ऊपर से काला मिट्टी, बीच में लाल मिट्टी, उसके नीचे पीली मिट्टी, तो अलग अलग मिट्टी, ये, ये इसको बोलते हैं लेयर, स्तर। और study of layer is is called stratigraphy. और ये किसका देन है? ये जियोलॉजी का देन है। ये स्तरीकरण जियोलॉजी किया है। Okay, I mean the stratigraphy that is स्तरीकरण का जो लॉ ऑफ स्ट्रैटिग्राफी, जो स्तरीकरण का नियम, ये पुरातत्व ने भूतत्व विज्ञान से ही लिया है। एंड ये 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 और पाषाण काल में जैसे मैं आपको बताया कि पाषाण काल में मानव द्वारा जो औजार बना बनाया जाता है विभिन्न प्रकार के, ये कौन सा पत्थर में है, क्या है, ये चीज हमको हमको कौन देता है माय डियर फ्रेंड? जियोलॉजी देता है। तो जियो परंतु जियोलॉजी का जो लेयर होता है ये, परंतु देखिए देखिए आप अच्छे समझिए, जियो आई मीन जैसे मैं आपको बताया कि the main contribution of geology to archaeology the layer, but geological layer is natural, but archaeological layer are man made. Okay, तो वो जो वो जो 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 पहाड़ी बना है कि पत्थर बना है, ये तो नेचुरल, परंतु आर्कियोलॉजी का जो लेयर बनता है वो होता है man made. Okay, so archaeology and geology means geology the study of development of earth, main contribution to archaeology is stratigraphy. आप देखिए, आ, आप इसमें देखिए, ये एक पहाड़ी है, आई मीन एक हिल है, ये ऊपर का एक मिट्टी अलग है, ये मिट्टी अलग है, दिखाई दे, मैं क्रसर घुमा रहा हूँ, दिखाई दे रहा है आपको? Hello, I am audible?
Yes sir, दिख रहा है।
Yes sir, yes sir.
हाँ, देखिए ये होता है हिल, मतलब एक पहाड़ी और ये है, इसमें ये, ये होता है नेचुरल। ओके, परंतु जब हम लोग आर्कियोलॉजिकल लेयर देखेंगे, ये देखिए, ये कि मेरा उत्खनन साइट का ये है, आप देखेंगे इसमें ये, ये आदमी ने बनाया ये, ये टीला को, ये को, परंतु ये जो पहाड़ी को ये प्राकृतिक, I mean natural. Okay, so this is the difference. परंतु ये जो लेयर का जो संबंध, जैसे मैं आपको बताया, स्तरीकरण जो है पुरातत्व ने भूतत्व विज्ञान से ही प्राप्त किया है, लॉ ऑफ स्ट्रैटिग्राफी, मतलब जितना नीचे जाएँगे उतना पुराना मिलेगा, जितना ऊपर होगा उतना नया मिलेगा। देन अभी हम लोग बात करेंगे I mean archaeology and physics. Okay dear friends, and so far physics is concern, आपको पता है कि फिजिक्स मतलब आई मीन फिजिक्स ये के पुरातत्व में इसका एक बहुत बड़ा देन जो है, देन है, ये देन है कि जो निरपेक्ष तिथि निर्धारण, काल निर्धारण, जैसे हम लोग कोई एक सामान मिल रहा है, ये कि, कितना हजार साल पुराना है, काल निर्धारण करना, तिथि निर्धारण करना, ये काल निर्धारण करने, निरपेक्ष काल निर्धारण जो है ये, ये, ये फिजिक्स का आर्कियोलॉजी को बहुत बड़ा देन है। सो तो भौतिक विज्ञान का पुरातत्व को एक बहुत बड़ा देन है तिथि निर्धारण। ओके, इसके अलावा यू नो जो, जो, जो हम बात करें potassium argon dating, carbon dating, हाँ, ये सब चीज, रेडियो, रेडियो कार्बन डेटिंग, ये सब चीज हमको फिजिक्स ने आर्कियोलॉजी को दिया है। तो आर्कियोलॉजी और फिजिक्स का संबंध भी बहुत गहरा है। जैसे हम लोग सपोज इतिहास काल तक तो हमको पता चल जाता है कि आ, कौन कोई भी राजा का जैसे कोई सिक्का मिल गया, कोई अभिलेख मिल गया, वो तो डेटेबल, डेटेबल ऑब्जेक्ट है, मतलब पढ़ सकते हैं और ले, बोल सकते हैं कि इतना साल पुराना है। परंतु जहां कोई पुरापाषाणिक काल में कोई सिंधु घाटी सभ्यता का कोई चीज मिल रहा है, जैसे कोई हमको डेटेबल ऑब्जेक्ट नहीं मिल रहा है, तो उस टाइम में क्या करेंगे, कैसे काल निर्धारण करेंगे, कैसे बताएंगे कितना हजार साल पुराना। तो in that case we can take the help of physics, I mean the dating. Okay, और जैसे मैं आपको बताया कि इंपोर्टेंट डेटिंग होता है पोटासियम आर्गन और एक होता है radio carbon dating, I mean potassium argon radio carbon dating. ये और जैसे हम उत्खनन पढ़ाने के बाद, उत्खनन के बाद जब डेटिंग आएगा मैं आपको उस टाइम पढ़ाऊंगा कि डेटिंग कैसे कार्बन डेटिंग किया जाता है, कैसे ऑर्गेनिक, कैसे what is isotope, what is radio carbon dating, कैसे वर्ल्ड वार में सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद जैसे विलियम लिबी कैसे इसको आविष्कार किए थे, इसके बारे में हम लोग चर्चा बाद में करेंगे। ये कार्बन डेटिंग का ये है, मैं इसको बार बाद में पढ़ा कैसे सूर्य रस I mean सूरज से कैसे एटमॉस्फेयर में आता है, ये ये कैसे फिर हम लोग को ये कहते हैं, ये सब चीज बाद में बताऊंगा आपको। And then another important संबंध जो है ये होता है जियोग्राफी, आई मीन खगोल। Okay, I mean so far geography is concern dear friends, geography क्या करता है? Geography means geography are utilise archaeology में जियोग्राफी का बहुत uh, मतलब ये है, I mean we use geography, जैसे मैप रीडिंग, एरियल फोटोग्राफी, कहाँ नदी है, कहाँ नाला है, कहाँ पहाड़ी है, ये चीज हमको दर्शाता है। ग्राउंड फोटोग्राफी रेजिस्टेंस मेथड, और archaeologist having the basic knowledge of geography, हमको मैप के बारे में पता होना चाहिए। जब हम लोग सर्वेक्षण करते हैं बियाबान जंगल में, उस टाइम हमको पता होना चाहिए कि कहाँ नदी है, कहाँ नाला है। So in that case we can take the help of geography. And ये टोपोसीड होता है, the topographical geological survey of India show elevation, vegetation, prominent man-made construction, boundaries, river sections, ये हमको जियोग्राफी आता है। देखिए ये एक, एक, एक दृश्य है, ये एक फीचर है जो छत्तीसगढ़ का। आप देखिए कि ऊपर से एरियल व्यू से पता चला नदी है, और ये ये छोटा छोटा मतलब पहाड़ी, ये बड़ा लंबा पहाड़ी है और ऐसे नदी है, ये जियोग्राफी का। ओके, ये भी एरियल फोटोग्राफी उत्खनन करते हैं कि इसका व्यू कैसे रहा होगा उस जमाने में, ये किस कितना बड़ा शहर रहा होगा, इसको जानने के लिए हम लोग को एरियल फोटोग्राफी लेते हैं। फिर आते हैं इसके बारे में थोड़ा सा, हाँ देन और एक चीज होता है आर्कियोलॉजी एंड केमिस्ट्री, मतलब पुरातत्व और रसायन विज्ञान। तो डियर फ्रेंड्स, रसायन विज्ञान का इसीलिए महत्वपूर्ण योगदान रहा पुरातत्व में। जब हम लोग उत्खनन नहीं तो सर्वेक्षण करते हैं, जैसे आपको पता है कि उत्खनन सर्वेक्षण करते हैं और सर्वेक्षण उत्खनन दौरान हमको बहुत पुरा सामग्री प्राप्त होता है। कैसे?
सिक्का मतलब प्राचीन मुद्रा हो गया, आ, लो, लोहे का सामान, लोहे का औजार, तो ये चीज होता है। आपको पता है कि जितना धातु में बना हुआ चीज मेटल में, उसमें कोरोजन आता है, मतलब उसमें जंग लग जाता है। तांबा, तांबे का जो चीज होता है कॉपर का, उसमें कोरोजन हो जाता है, पाटिना बैठ जाता है, पीली कलर का एक ग्रीन कलर का बैठ जाता है। जब हम लोग गांव में कैसे दादी दादा उसको क्या करते हैं ना, इमली पानी में धो लेते हैं। मैं बताऊंगा हम लोग कौन सा एसिड यूज करते हैं। और जैसे लोहे का सामान, उसमें जंग लग जाता है। तो ये, ये चीज के लिए, इसको हटाने के लिए हमको केमिस्ट्री का बहुत बड़ा योगदान रहा। आई मीन रसायन विज्ञान का बहुत बड़ा, जैसे विशेषकर जैसे आ, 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 जैसे क्या होता है, हम लोग को विभिन्न प्रकार के जैसे पुरानिधियां पुरावस्तुएं प्राप्त होता है, और हम लोग को इसको संरक्षण करने के लिए रसायनों का बिना संभव नहीं है। जैसे आजकल ताजमहल, ताजमहल में क्या है, काला हो जाता है, उसको कैसे काला नहीं होगा, कैसे हमारा इमारत और मंदिर के सुरक्षित रहेगा, उसका केमिकल हम लोग यूज करते हैं। I mean the greatest role in the conservation of antiquities and archaeological monument, cleaning, repairing, stabilizing. Okay, और जैसे हम लोग ये कर रहे हैं, आई मीन जैसे कोई हड्डी मिल रहा है, जैसे कोई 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 मंदिर है, मंदिर में क्या है, फंगस लग जाता है, तो इसको कैसे वो, वो फंगस को कैसे साफ करेंगे, उसके पीबीए लगाते हैं। पीबीए क्या होता है, पॉलीविनाइल एसीटेट, और क्षरण नहीं होगा। तो ये सब, ये सब रसायन विज्ञान का देन है पुरातत्व को। ओके, और इसको जैसे मैं लिखा कि chemistry play you know plays an important role in archaeological studies as it forms a new and a distinctly interdisciplinary subject, archaeological chemistry dealing with the chemical study of the ancient materials. Okay, and chemistry plays a crucial role in the conservation of antiquities and archaeological monuments. ये चीज जो मैं बताया वो चीज को इसमें अभी मैं लिखा हूं। और डियर फ्रेंड्स, पुरातत्व को, आर्कियोलॉजी को और एक विज्ञान का भी बहुत बड़ा देन है, वो होता है बॉटनी। मतलब बॉटनी को जैसे क्या बोलते हैं, वनस्पति विज्ञान। तो वनस्पति विज्ञान क्या है, जैसे वनस्पति विज्ञान से आई मीन इसीलिए जरूरी है, ये क्या है, जैसे प्राचीन समय में, अतीत में जलवायु, पर्यावरण कैसे था, इसके बारे में हमको संदर्भ में हमको बहुत सारा आ, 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 मतलब आ, जो वनस्पति विज्ञान का हमको बहुत सारा जानकारी देता है। जैसे यू नो पैलिनोलॉजी, जो पराग विश्लेषण बोलते हैं, पराग कणों, पोलेन्स जो होते हैं, कैसे पराग कणों से जो जैसे जो पेड़ पौधों से प्रजनन होता है, इसके बारे में। प्राग प्राग ऐतिहासिक काल में जैसे से लेकर अभी तक वो मतलब है। और वनस्पति विज्ञान का एक बहुत बड़ा जो जैसे देन है पुरातत्व को, वो होता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी। मतलब डेंड्रोक्रोनोलॉजी मतलब क्या है, जैसे आपको पता है कि जैसे कोई पेड़ हम लोग आ, आप पता है कि जैसे पचास साल, सौ साल, दो सौ साल पेड़ को हम लोग काट देते हैं। आप आप लोग गांव में देखे होंगे, जैसे पेड़ को काट देने में क्या होता है, बीच आप पेड़ का हम लोग काट के अलग कर देते हैं, उसके नीचे भाग देखेंगे, जैसे हम लोग काट देते हैं पेड़ को, गोल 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 घूमता है रिंग टाइप का, उसको बोलते हैं रिंग, ट्री रिंग। और ये जो रिंग के आधार पर, रिंग के आधार पर उसका समय निर्धारण करते हैं, इसको बोलते हैं ट्री रिंग मेथड और डेंड्रोक्रोनोलॉजी। मतलब वनस्पति विज्ञान का एक बहुत बड़ा देन है, ये होता है वृक्ष वलय विश्लेषण। वलय मतलब रिंग, हाँ, मतलब ये क्या है, एक, एक निरपेक्ष आई मीन तिथि निर्धारण का एक हमको हेल्प करता है। ओके, जैसे ये करते हैं रिंग मतलब वलय। जैसे आप, आप, आप देखे होंगे गांव में गए होंगे तो पेड़ कट जाता है, पेड़ को काट देते हैं, उसमें बीच में गोल गोल घूमता रहता है, उसको बोलते हैं tree. On the basis of this rings we can assign, we can assign the date and age of the tree. And uh, uh, और भी ये है, जैसे आपको बताया कि आर्कियोलॉजी एंड एंथ्रोपोलॉजी, जैसे मैं आपको बताया एंथ्रोपोलॉजी का क्या देन है, आर्कियोलॉजी और बायोलॉजी का क्या है, और यू नो आर्कियोलॉजी और जूलॉजी का भी, जूलॉजी मतलब प्राणी विज्ञान का, मतलब कौन सा जानवर थे उस जमाने में, क्यों लुप्त हो गए, क्यों घोड़ा डायनासोर <clears throat> ये लुप्त हो गए, क्यों ये जलवायु जो परिवर्तित पर्यावरण के साथ क्यों वो एडजस्ट नहीं कर पाए। Okay, so this is called प्राणी विज्ञान। सो प्राणी विज्ञान विशेषकर यू नो पूरा प्राणी विज्ञान पैलियोन्टोलॉजी का जो पूरा तो गहरा संबंध रहा है। जैसे हाथी, घोड़ा, मवेशी, ये इसका जो जीवाश्म प्राप्त हुआ है हमको, ये जीवाश्म में पता चलता है कि उस जमाने में कौन सा कौन सा जानवर रह रहे थे। ओके, ये एक अ, मतलब प्राणी विज्ञान का देन है आर्कियोलॉजी का। और बॉटनी के बारे में बताया, ये जूलॉजी का। देन हम लोग डिस्कशन करेंगे जे जो आर्कियोलॉजी के साथ साथ जैसे कौन सा बड़ा बड़ा आर्कियोलॉजिस्ट लोगों का क्या देन है, जो विद्वान है, आर्कियोलॉजी विद्वान है, उनका देन क्या है आर्कियोलॉजी के लिए। तो ई, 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 ई संबंध में थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे।
अ, तो इस कड़ी में पहले आते हैं I mean Henry Lane Pitt Rivers. हाँ, Augustus Henry Lane Fox Pitt Rivers उनका बड़ा नाम है, परंतु he was popularly known as Pitt Rivers. Actually he was generally he was a soldier and a collector. Collector मतलब कौन सा कलेक्टर? ये कलेक्टर नहीं है, आइस वाला कलेक्टर नहीं, ये क्या होता है कलेक्टर मतलब जो चीज, जो नया नया चीज को कलेक्शन करके पास में रखने के लिए। कुछ लोगों का जिज्ञासा होता है ना, पुराना सिक्का, डाक टिकट, इसको लाके सजावट रखने के लिए उसको कलेक्टर बोलते हैं। तो जबकि ये एक सोल्जर थे, सैनिक थे, तो चारों तरफ घूमते रहते हैं, जो नया नया चीज कहाँ मिलता है लाके उसको सजावट करने के लिए रखते हैं। तो he was a collector and इनका बहुत रुचि था एंथ्रोपोलॉजी में। And Pitt River set himself an enormous task which spent most of the life in trying to achieve. Okay, ये बहुत कलेक्शन किए हैं, जितना आर्कियोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजी का जो पुरावस्तुओं का कलेक्शन है लोग ये किए हैं। और उनका जो बड़ा देन है पुरातत्व को, वो, वो बोलते हैं three dimensional recording, three D. जैसे हम लोग उत्खनन करते हैं, जैसे कोई पुरावस्तु कहाँ मिल रहा है, जो रिकॉर्डिंग करते हैं, मतलब कौन सा थ्री डी, मतलब कहाँ से कितना दूरी से कितना गहराई से ये ऑब्जेक्ट प्राप्त हुआ, उसको थ्री डी। और उसका देन क्या है इनका, क्लासिफाइड टाइपोलॉजिकल बेसिस। टाइपोलॉजिकल मतलब ऐसे टाइप का इधर मिले और दूसरे ऐसे टाइप का, मतलब ऐसा एक जैसे कोई चीज, कोई पुरातात्विक सामग्री सपोज उड़ीसा में मिल रहा है और एग्जैक्टली वैसे ही सामग्री हमको राजस्थान में मिल रहा है, तो इसको संबंध को बस जानने के लिए मतलब क्लासिफिकेशन टाइपोलॉजिकल, ओके, ये इनका देन है। Then next important personality is Sir William Matthew Flinders Petrie, and commonly he was known as Flinders Petrie. Flinders Petrie ये एक इजिप्टोलॉजिस्ट, इजिप्ट के ऊपर अच्छा काम किए हैं। और आर्कियोलॉजी, आर्कियोलॉजी में इनका देन इसलिए है कि प्रिजर्वेशन ऑफ आर्टिफैक्ट्स, जो चीज आर्टिफैक्ट्स मिल रहा है इसको कैसे संरक्षण किया जाएगा, इनका एक बहुत बड़ा देन है आर्कियोलॉजी का। और Petrie developed a system dating layer based on the pottery and ceramic findings. जिसे हम लोग बोलते हैं कि इनका एक बड़ा देन है कि on the basis of pottery, मृदभांड के ऊपर, मृदभांड के आधार पर कैसे हम लेयर फिक्स करेंगे, ये इनका एक देन है।
And आपको पता है कि इनका जो बड़ा-बड़ा काम है, एक्सकवेशन, कलेक्शन, डिस्क्रिप्शन, और इनका जो बहुत सारा, अ, किताबें भी है, जैसे methods and aims in archaeology, one of the important किताब, अ, फ्लिंडर्स पेट्री का होता है methods and aims in archaeology. ये भी नेट का एक अच्छा, अ, अ, क्वेश्चन है ये। और sequence dating of a seriation, this is very important, uh, book written by Flinders Petrie. Then आपको पता है जो, अ, गॉर्डन चाइल्ड, वी गॉर्डन चाइल्ड, ये एक ऑस्ट्रेलियन बॉर्न ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट है। और वी गॉर्डन चाइल्ड आपको पता है कि इनका जो फेमस किताब है मैन मेक्स हिमसेल्फ, ये तो, ये तो अक्सर आता रहता है एग्जाम में, ये अक्सर आता रहता है क्वेश्चन। हाँ, who are the author of, uh, Man Make Himself, V Gordon Childe. Social Evolution, What Happened in History and the Dawn of European Civilization. My dear friend, these four books are very important. These four books are very important. I mean, uh, Man Make Himself, Social Evolution, What Happened in History, and the Dawn of European Civilization. Okay, so this is all about the Gordon Childe. And, uh, uh, Gordon Childe's किताब जैसे मैं आपको बता दिया, ये सब Bronze Age, Man Make Himself, these are the selected publications of, uh, we, I mean, uh, Gordon Childe. Then आते हैं मार्क्सिस्ट आर्कियोलॉजी। आपको पता है कि आजकल इतिहास और पुरातत्व में बहुत सारा चेंजेस ये आ रहा है। जैसे कुछ कुछ विद्वान बोलते हैं कि मार्क्सिस्ट मतलब लेफ्टिस्ट ये है, हाँ। और मार्क्सिस्ट आर्कियोलॉजी मतलब क्या होता है? मार्क्सिस्ट, मार्क्सिस्ट आर्कियोलॉजी ये होते हैं, मतलब ये आर्कियोलॉजिस्ट थ्योरी को अडॉप्ट करते हैं जो आर्कियोलॉजिकल इंफॉर्मेशन के बारे में मार्क-, मार्क्सिज्म को देखते हैं ये, जैसे कार्ल मार्क्स, एंजल्स, मतलब कॉमन मैन का आर्कियोलॉजी सोवियत यूनियन का जैसे होता है ट्वेंटी सेंचुरी में। ओके, और इसके बारे में हम लोग को फर्स्ट और एक आते हैं आजकल new world archaeology, new archaeology. इसमें one of the important, uh, scholar David Leonard Clark, Leonard Clark, हम्म, ये एक आर्कियोलॉजिस्ट है। और इसके ये जो ये, और ये जो डेविड लियोनार्ड क्लार्क इसीलिए फेमस है बिकॉज उनका जो काम था प्रोसेसुअल आर्कियोलॉजी, प्रोसेसुअल आर्कियोलॉजी को वो बहुत बड़ा देन था। ओके, आई मीन ये, अ, David Leonard Clark famous for his processual archaeology. Okay, then आपको पता है कि ये आप लोग जानते होंगे इनका किताब, इनका बहुत सारा देन है, अ, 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 you know Binford, Louis Binford, Louis Robert Binford बड़ा पॉपुलर नोन एज लुइस बिनफोर्ड। हाँ, ये इन, इनका अच्छा काम ये इसीलिए है कि इनका जो आर्कियोलॉजिकल थ्योरी, हाँ, कैसे हम लोग को आर्कियोलॉजी थ्योरी मतलब कैसे जैसे कोई पूरा सामग्री हमको प्राप्त हो रहा है इसको थियोराइज कैसे करेंगे। क्यों देखिए उत्खनन करना तो ठीक है, उत्खनन करना पेनस्ट्रेकिंग है, उत्खनन करना बहुत कठिन है, परंतु उत्खनन उत्खनन कर देने से कुछ नहीं होगा। उत्खनन करने के बाद उत्खनन से प्राप्त पूरा सामग्री सामग्रियों का अध्ययन करना, उनको जोड़ना, उनको इतिहास के साथ जोड़ना बड़ा काम है। और जो थ्योरी अडॉप्ट करते हैं, और ये थ्योरी के बारे में बहुत अच्छा काम किए हैं लुइस रॉबर्ट बिनफोर्ड और एथनो आर्कियोलॉजी, और ये इनका बहुत बड़ा काम है। ओके, देन उनका जो मेन का आ, किताबें हैं working archaeology, working at archaeology, bones, ancient men and modern myth, then new perspective in archaeology, archaeology as anthropology, ये इनका इंपॉर्टेंट किताबें हैं। और अभी another important person is Colin Renfrew. हाँ, he is a British archaeologist और जनरली रेडियो कार्बन डेटिंग के ऊपर, pre history and pre history of language इनके ऊपर काम किए हैं। ओके, और इनका जो कंट्रीब्यूशन टू आर्कियोलॉजी ये होता है कि DNA test, carbon dating DNA test पर उनका काम है। और इनका जो इंपॉर्टेंट किताब है archaeology theory methods and practice, ये किताब याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट किताब, archaeology theory methods and practice. And then Ian Hodder, other other important archaeologist Ian Hodder, then ये ये कुछ आर्कियोलॉजिस्ट का uh, मतलब आई मीन हम लोग चर्चा की कि कौन सा किसका कितना मतलब कंट्रीब्यूशन क्या है। अभी हम लोग थोड़ा सा चर्चा करेंगे हिस्ट्री ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी, मतलब आ, मतलब आ, जो आ, कैसे विकास हुआ, हाँ, मतलब भारतीय पुरातत्व का विकास, हाँ, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि आपको पता है जो भारत में पुरातत्व का विकास, इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन आता है। भारत में पुरातत्व का जो प्रारंभिक काल में इतिहास में बहुत रोचक और दिलचस्प नहीं है, मतलब प्रारंभिक अवस्था में इतना कुछ खास नहीं था। शायद अ, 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 ये, ये गलत नहीं होगा जब हम लोग चर्चा करेंगे 1861, अठारह सौ इकसठ, आई मीन 1861 में पुरातत्व विभाग का जो स्थापना हुआ और जिसमें जिसके अंदर आई मीन अलेक्जेंडर कनिंघम का पदस्थ हुआ, एक नया आयाम जुड़ गया भारतीय इतिहास, भारतीय पुरातत्व इतिहास में। हाँ, और परंतु उसके पहले भी कुछ प्रयास किया गया, जैसे 1783 में विलियम जोन्स कलकत्ता आए थे और उसके बाद एशियाटिक सोसाइटी का गठन हुआ। फिर उसमें एक नया आयाम जुड़, शायद भारत में एशियाटिक सोसाइटी 1784 में इसका जो स्थापना हुआ, उसमें जो पुरावस्तु आर्कियोलॉजी के बारे में थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान गया। हाँ, और जब हम इसका जो चर्चा करेंगे भारतीय इतिहास, मतलब पुरातत्व का इतिहास, आपको पता है कि जब ये इसका जो इतिहास का सवाल है, ऐसा नहीं कि देखिए प्रारंभिक काल में हमेशा राजाओं का भी रुचि रहा क्या पुराना चीज को सजावट करने के लिए। जैसे आप देखेंगे राजा लोग पहले क्या होता, जब शिकार में जाते थे, शेर हो गया कि टाइगर हो गया, उनको सर को काट के आके अपना सजावट करने के लिए रखते थे। कोई प्रतिमा मिल गया, पुराना मंदिर का प्रतिमा लाके सजावट करने, तो रुचि तो था। आपको पता है कि जो Chola Chola king, I mean the the Chola dynasty of Raja Raja, हाँ, ये एक, एक त्योहारम का भयूम उनका एंथोलॉजी के बारे में बताए। मराठा साम्राज्य, जो मराठा शासकों को भी बहुत सारा मानुस्क्रिप्ट और उसमें बहुत सारा किताबें अपनी दरबार में सजाए थे। हैदराबाद निजाम वो बहुत सारा मतलब म्यूजियम बनाए थे। वाराणसी में मान मानसिंह म्यूजियम जयपुर वाराणसी में ये सब रखा गया कलेक्शन। और सबसे बड़े बड़ी सबसे बड़ी बात है कि आपको होता है कि जो फिरोज शाह तुगलक अशोकन पिला जो आपको उधर लगा था, उधर से कि मतलब दिल्ली से लेके आ गए थे, ए, मतलब मेरठ से दिल्ली से लेके आ गए थे, आ, मतलब जो अब अभी फिरोज शाह कोटला में जो है आई मीन अशोकन पिला, वो पहले प्रारंभिक उनका मेरठ में था और मेरठ से ही आमला से ही दिल्ली तक लेके आ गए थे ये। हाँ। और जैसे मैं आपको बताया कि इसके बाद शायद एशियाटिक सोसाइटी का जो गठन हुआ 1784 में, हाँ, एक नया चीज आया, क्योंकि इसका जो लक्ष्य था, लक्ष्य ये था कि कैसे आई मीन हमारा जो पुरावस्तुएं हैं, म्यूजियम है, इसको रखा जाए सजावट करने के लिए और इसके ऊपर लेक्चर सेमिनार किया जाए, कितना महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए एशियाटिक सोसाइटी का बहुत जो मतलब ये रहा पूरा तो मतलब जो प्रारंभिक काल में। और इस कड़ी में विलियम जोन्स जी का बहुत बड़ा भी देन रहा, क्योंकि ये एशियाटिक सोसाइटी 1784 में जब शुरू हुआ था, ये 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 लगभग आपको पता है कि ही माने he further believe that 3500 years Sanskrit was the language of philosophy. ये बहुत बड़ा इंडोलॉजिस्ट भी थे। ओके, एंड जेम्स प्रिंसेप, आपको पता है James Prinsep was the English scholar and and very interestingly जो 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 ब्राह्मी स्क्रिप्ट को ये किए थे, मतलब पहचान थे इसको, और one of the important deciphering जो खरोष्ठी और ब्राह्मी स्क्रिप्ट को जो पहचाने के लिए जो मतलब श्रेय जाता है, ये होता है जेम्स प्रिंसेप को। और and he studied not only the Brahmi script but also documented the metallurgy, numismatic etcetera. Okay, and आपको पता है कि the edict of Brahmi script mention ये किंग देवानाम पियसी, देवानाम प्रिय पियदसी, द से शुरू किए थे, द से द अक्षर से ब्राह्मी अक्षर का आ, मतलब पहचान किया गया था, द देवानाम, क्योंकि हर जगह देवानाम प्रिय लिखा लिखा गया था। ओके, सो इतिहास का जो आई मीन पुरातत्व का जो इतिहास का जो कड़ी है, आई मीन जो काल है, इसको हम लोग लगभग तीन चार काल मानते हैं। प्रथम काल जो है वो 1861 से लेकर दो उन्नीस सौ दो, और 1902 से लेकर 1944 जो जॉन मार्शल जॉन मार्शल जो 1861 1902 मतलब ये कनिंगहाम और दूसरे का है 1902 से लेकर 1944 जो लॉर्ड कर्जन जॉन मार्शल का समय है, और 1944 से लेकर 1960 जो ये घोष और एन आर बनर्जी इनका समय है, और 1961 से लेकर अभी तक ये एक कालखंड है। तो I think in the next class will discuss ये चार जो हम लोग आई मीन जो इस काल में जो हम लोग विभाजन किए हैं, जो आई मीन जो चार काल में विभाग किए, प्रथम काल, सेकंड काल, द्वितीय काल और तृतीय काल, इसमें कौन सा कौन सा आ, आ, क्या आ, मतलब ये हुआ है, आ, आ, क्या क्या नया चीज आया है। जैसे हम लोग प्रथम काल में जैसे कनिंगहाम का बात करते हैं, कैसे कनिंगहाम एक मिलिट्री इंजीनियर होने के नाते एट द एज ऑफ अठारह साल में वो भारत आए हुए थे, और इसको बोलते हैं भारत का पितामह, मतलब फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी, भारतीय पुरातत्व का पितामह। और कैसे ये मतलब पूरा आ, आ, जो हुएनसांग मेंशन किए थे, हर जगह ढूंढ मतलब सर्वे किए कि कितना बौद्ध रिसर्च को कैसे आगे बढ़ाए और इसका क्या क्या देन है, इसके बारे में हम लोग अगले क्लास में चर्चा करेंगे।